hello guys, आज मैं आपके साथ share karne wali hu chole ki sabji banane ki recipe, जिसमें ना आपको प्याज काटने की ज़रूरत है, ना लहसुन छीलने की ज़रूरत है, बस एक आसान सी ट्रिक और आपकी chole ki sabji बनके हो जाएगी रेडी। तो फिर देर किस बात की है, चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ पर मैं गंजी में एक लोटा पानी लूँगी और उसमें एक चम्मच चाय पत्ती डालूँगी और इस चाय पत्ती के पानी को हम अच्छे से खौला लेंगे। दूसरी तरफ जो हमारे छोले हैं वो हमने रात को ही फुलोने रख दिए थे। अब हम इसको एक कुकर में निकाल लेंगे। चलिए, हमने जो चाय पत्ती का पानी गर्म किया था वो अब हम इन छोलों में निकाल लेंगे छन्नी से छान के।
अब हम इसमें मिक्स करेंगे थोड़ा सा सोडा और इसको अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद कुकर का ढक्कन हम लगाकर इसको गैस पर रख देंगे और तीन से चार सीटी हम इसमें लगाएंगे। चलिए, छोले जो हैं वो हमारे पक गए हैं।
अब हम एक कटोरी में लेंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धना पाउडर और इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे और इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। चलिए, हमारा जो सारे मसालों का घोल है वो बनके रेडी हो चुका है। चलिए, अब हम कढ़ाई में एक बड़ा चमचा तेल लेंगे। उसके बाद हम इसमें चार से पाँच हरी मिर्च डालेंगे, एक चम्मच जीरा और जो हमने मसाला रेडी किया था वो हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो हमारे छोले थे वो हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और वापस से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें दो कटोरी पानी मिक्स करेंगे और इसको थोड़ा सा चलाकर इसको ढककर दस मिनट के लिए रख देंगे। चलिए, अब यहाँ पर मैंने लौंग और काली मिर्च ली है। अब मैं इसको अच्छे से कूट लूँगी। और ये जो हमारी सब्जी है उसमें मैं इस काली मिर्च और लौंग को मिक्स करूँगी।
ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है हमारी सब्जी को।
चलिए, हमारी chole ki sabji बन के रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी दिख रही है और ये बहुत ही आसानी से बन के रेडी हो चुकी है। ना इसमें हमने प्याज डाला है, ना लहसुन डाला है। बिना प्याज लहसुन की ये सब्ज़ी है। आप कभी भी इसको ट्राई कर सकते हैं, ये झटपट बन के रेडी हो जाती है और इसका स्वाद भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। और आप इस chole ki sabji को भटूरे के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा।